हेलो दोस्तों, जैसे जैसे हम ओल्ड होते चले जाते हैं, हमारा जो स्केलेटल मसल का मैस है और उसकी स्ट्रेंथ जो है वो आहिस्ता आहिस्ता कम होने लग जाती है। तो ये तो एक बायोलॉजिकल वो फिनोमिना है जो हम सबको गुजरना पड़ता है जो जो हम ओल्ड होते जाते हैं। लेकिन इसको इस, इसकी स्पीड को और इसके रिस्क को जो है वो कम करने के लिए हमें ये मालूम होना चाहिए कि एक्सरसाइज की क्या इम्पोर्टेंस है। तो जो है ओल्ड एज में मसल मास जो है वो उतना ही ज़रूरी है, ये मसल भी उतने ही, मसल की भी इम्पोर्टेंस उतनी ही है जितने कि हम हमारे बोन्स की है। और हम चाहते हैं कि ऑस्टियोपोरोसिस की वजह से ऑस्टियोपोरोसिस की वजह से जो हमें बोन की ख़राबी हो सकती है या बोन्स की प्रॉब्लम हो सकती है, उसको कैसे बचाना है। उसी तरह हमें ये मालूम होना चाहिए कि हमें अपने मसल मास को जो है कैसे बरकरार रखना है। तो मसल जो हैं हमारी बॉडी के, आपको ये जान के हैरत होगी कि 50 परसेंट जो मसल्स हैं वो हमारी टांगों में होते हैं। तो इसका मतलब ये है कि उसको स्ट्रेंथ, उसको स्ट्रॉन्ग रखने के लिए हमें वेट बेयरिंग एक्सरसाइजेज़ करनी पड़ती हैं। और सबसे सिंपल जो एक्सरसाइज है, वेट बेयरिंग जो एक्सरसाइज है, वो है वॉक। वॉकिंग जो है वो अगर आप चार से पाँच दफ़ा एक हफ़्ते में करते हैं, तीस मिनट हर बारी, तो ये आपके लिए बहुत अच्छी चीज़ है। अगर आपके पास टाइम की कमी है तो आप जो है वो आ, कर सकते हैं, पंद्रह मिनट सुबह को कर सकते हैं, पंद्रह मिनट शाम को कर सकते हैं, या पंद्रह बीस मिनट जो भी आप कर सकते हैं। और अगर ये आप आउटडोर करें तो ये और भी अच्छा है, क्योंकि आउटडोर एक्टिविटीज़ जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि जब आप सन का एक्सपोजर आपको होता है तो आपका जो स्किन में कोलेस्ट्रॉल है वो कन्वर्ट होता है विटामिन डी में, और विटामिन डी जो है आपको सब, आप सबको काफ़ी मालूम होगा कि विटामिन डी जो है वो हमारी बोन्स के लिए बहुत ज़रूरी है। और ख़ास तौर क्योंकि विटामिन डी की प्रेजेंस में जो कैल्शियम है वो हमारे बोन्स में एब्जॉर्ब होती है। फिर इसके अलावा वॉकिंग के अलावा जो है आप रनिंग कर सकते हैं। अगर आप सीढ़ियों पे ऊपर नीचे जा रहे हैं, that is also a great exercise. Badminton खेल रहे हैं, टेनिस खेल रहे हैं, ये सारे जो हैं ये आपके लेग के मसल्स को काफ़ी वो करती हैं, जो है मजबूत करती हैं। और वेट बेयरिंग एक्सरसाइजेज बेसिकली जो हैं वो they force your body to work against gravity. तो ये आप इस तरह इस, इसलिए वो मसल स्ट्रॉन्ग होते चले जाते हैं। और अगर आपके मसल स्ट्रॉन्ग हैं तो वो वो आपके जॉइंट्स के ऊपर भी उनकी अच्छी ग्रिप होती है, और उसकी वजह से जो है वो आपको जॉइंट्स की भी प्रॉब्लम कम होती है। जो जैसे कि किसी लोगों को जो है वो घुटनों की प्रॉब्लम होती है, उसके भी चांसेस कम होते चले जाते हैं अगर आपके मसल स्ट्रॉन्ग हैं उस जॉइंट के इर्द गिर्द।
तो बैलेंसिंग एक्सरसाइजेज, पहले तो मैंने आपको ये बताया ना कि ये तो थी एक्सरसाइजेज जो आप वेट बेयरिंग एक्सरसाइजेज, लेकिन बैलेंस बैलेंसिंग एक्सरसाइजेज भी बहुत ज़रूरी हैं। अगर आपका बैलेंस जो है वो अच्छा है तो आपके गिरने के चांसेस कम हो जाते हैं और इस तरह आपकी जो है वो हड्डियाँ टूटने के, और जैसे मैंने आपको पहले वीडियो में बताया था वो उसके जो है बोन्स फ्रैक्चर्स जो हैं वो भी कम होने के चांसेस हो जाते हैं। तो इसके लिए आप जो है वो यानी कि दोनों चीज़ें अगर आप देखें मसल्स की भी हमें मसल्स को भी स्ट्रॉन्ग करना है और हमें बैलेंसिंग एक्सरसाइजेज भी बहुत ज़रूरी है। दोनों जो हैं वो एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं। तो वो मैंने आपको बैलेंसिंग एक्सरसाइजेज जो हैं वो मैंने आपको आपके साथ शेयर की हुई हैं अपने पिछले वीडियोस में। अगर आप देखें मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर तो आपको बहुत सी मिलेंगी। आप सिंपल से स्टार्ट करें और उनकी इंटेंसिटी को आप आहिस्ता आहिस्ता बढ़ा सकते हैं। फिर अगला टिप जो है वो यही है कि अपने वेट को आप कंट्रोल रखें। जहाँ तक मुमकिन हो वो नॉर्मल healthy जो वेट आपका है उसके करीब रहें। उसके लिए भी ज़ाहिर है लाइफस्टाइल चेंजेस हैं, उसकी ज़रूरत होती है। ज़्यादा देर तक खड़े होने से बेहतर है कि आप चलते फिरते रहें, उठते बैठते रहें, वो अच्छी बात है। बहुत लंबा खड़े होना भी जो है अच्छी चीज़ नहीं है। तो एक जैसे हॉस्पिटल मैंने देखा कि जब कोई एडमिट होता है तो कोई फॉल हुई है किसी बुज़ुर्ग आदमी की, तो लोग कहते हैं नहीं नहीं आप रेस्ट करें, रिलैक्स करें, और उनसे उठने के लिए मना करते हैं। लेकिन ऐसी बात नहीं है, जहाँ तक मुमकिन हो उनको आसानी से जहाँ तक मुमकिन हो उनको चलने फिरने की आप एनकरेज करें उनको चलने फिरने के लिए। जितना ज़्यादा आप उनको लिटाएंगे आपको उतना ही ज़्यादा उनके मसल मैस जो है वो लूज़ होगा। आपको अगर आप एक हफ़्ता पूरा लेटे रहें तो आपका फाइव परसेंट कम से कम फाइव परसेंट मसल्स जो हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। और ओल्ड एज में तो रिकवर करना मसल्स को काफ़ी मुश्किल है। और मैंने ये देखा है कि जो बहुत से सीनियर्स हैं अगर वो असिस्टेंस हायर कर लेते हैं, अगर वो बीमार होते हैं तो उनका जो मसल लॉस है वो बहुत तेज़ी से होता है। सो, मैंने जैसे आपसे कहा कि वॉकिंग जो है वो सबसे आसान तरीका है अपने आप को fit रखने का, अपने मसल्स के लिए भी, आपके आपकी बोन्स के लिए भी। So keeping your legs on the move as much as possible and balancing exercises can reduce the risk of a fall, especially in your later years.